वंदे मातरम साथियों, भारत एक ऐसा देश है जहां पर लोग खाने पीने के बहुत शौकीन हैं और हमारे देश भारत में तरह तरह के पकवान बनाए जाते हैं जिन सभी में तेल का और घी का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि रोज़ाना खाई जाने वाली कई चीज़ों में palm oil मिला रहता है? हकीकत यह है कि हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी इसके बगैर नहीं चल सकती, चाहे किसी भी प्रकार का जंक फूड हो या स्ट्रीट फूड हो, और यहाँ तक कि आइसक्रीम में भी इस ऑयल का उपयोग होता है। देश में जितने भी कुकिंग ऑयल मिलते हैं उन सभी में palm oil मिलाया जाता है। ये ऑयल सेहत के लिए इतना ख़तरनाक होता है कि मौत का कारण बन सकता है। डॉक्टर बताते हैं कि palm oil में ट्रांसफैट और सैचुरेटेड फैटी एसिड की मात्रा काफ़ी अधिक होती है। इससे बैड कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ता है, जो हार्ट अटैक का कारण बन सकता है। बाजार में मिलने वाले किसी भी कंपनी के चिप्स में palm oil होता है। इसी प्रकार बर्गर, पिज़्ज़ा और अन्य जितने भी फास्ट फूड हैं उनमें इस ऑयल का इस्तेमाल किया जाता है। भारत दुनिया में इस तेल की कुल खपत का करीब 20% इस्तेमाल करता है। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि देश में palm oil का यूज़ कितना अधिक होता है। भले ही हमारे घरों में सीधे तौर पर palm oil का इस्तेमाल नहीं होता हो, लेकिन बाज़ारों में जो भी वेजिटेबल ऑयल मिलता है उनमें ये मिला रहता है। अनजाने जाने में लोग रोज़ाना इस ऑयल को कंज्यूम कर रहे हैं, जिससे सेहत को काफ़ी नुकसान हो रहा है। कई रिपोर्ट्स के मुताबिक palm oil के इस्तेमाल से हाई बीपी यानी हाइपरटेंशन की समस्या हो सकती है, जो बाद में हार्ट डिजीज़ का एक कारण बन सकती है। चूँकि जंक फूड खाने का चलन काफ़ी बढ़ गया है और लोग हर दिन किसी न किसी रूप में जंक फूड या स्ट्रीट फूड का सेवन कर रहे हैं, ऐसे में हार्ट की परेशानियां भी बढ़ती जा रही हैं। साथ ही इससे मोटापे की समस्या भी हो रही है। ऑयल के इस्तेमाल से स्ट्रोक आने का खतरा बढ़ता जा रहा है। ऐसे में कई बच्चे भी ऐसे हैं जिनका वज़न उनकी तुलना में काफ़ी अधिक है। माता-पिता से बातचीत करने पर पता चलता है कि ये बच्चे जंक फूड का सेवन अधिक कर रहे हैं, जिससे शरीर में फैट बढ़ रहा है और मोटापे की समस्या हो रही है। जंक फूड में मिला palm oil सेहत को कई तरीके से नुकसान पहुंचा रहा है। हार्ट की बात करें तो palm oil इसलिए नुकसान पहुंचाता है क्योंकि इसमें ट्राइग्लिसराइड की मात्रा काफ़ी अधिक होती है। ये ट्राइग्लिसराइड हार्ट के लिए काफ़ी अधिक हानिकारक होता है। इससे हार्ट की आर्टरीज में वसा काफ़ी अधिक मात्रा में जमा होने लगता है, जो हार्ट ब्लॉकेज का कारण बन सकता है। अगर शरीर में इनका लेवल 400 से अधिक हो जाता है तो हार्ट अटैक का खतरा भी बढ़ जाता है। ऐसे में ज़रूरी है कि palm oil के सेवन से बचें। अब इसके सेवन से आप कैसे बच सकते हैं, इस बात पर एक नज़र ज़रूर डालनी चाहिए। मान लीजिए आप बाज़ार से कोई डिब्बा बंद या पैक्ड तेल या बॉटल बंद तेल लाते हैं और जो सील बंद है जिसमें कच्ची घानी का तेल भी लिखा हुआ होता है, तो भी आपको ये समझना होगा कि बाहर से जो भी डिब्बा बंद तेल आप लाते हैं, चाहे वो रिफाइंड हो या अनरिफाइंड हो, उनमें palm oil तेल मिलाया जाता है, क्योंकि कंपनी के तरफ ये दिशा निर्देश होते हैं कि उसमें palm oil के तेल मिलाए बिना आप वो तेल नहीं बेच पाएंगे।
ऐसी कंडीशन में अगर आप बाज़ार से कोई भी डिब्बा बंद तेल लाते हैं तो उसका मतलब ये हुआ कि आप किसी ना किसी रूप में, किसी ना किसी मात्रा में पाम ऑयल तेल का सेवन कर रहे हैं। इससे बचा कैसे जाए? इससे बचने का सबसे सरल और सबसे आसान तरीका है, जो कहीं-कहीं थोड़ा मुश्किल हो सकता है, वो ये कि आपको अपने आसपास, अपने घर के आसपास कच्ची घानी तलाश करनी है। कच्ची घानी भी आजकल बाज़ार में एक घानी बनती है, मशीनें होती हैं जिसमें तेल को निकाला जाता है। वहाँ से आप सीधा तेल ला सकते हैं, निकला हुआ, उसको बिना फिल्टर किया हुआ तेल ले सकते हैं। उस उनको बोल दीजिए तेल को किसी ड्रम में रख देंगे, किसी बर्तन में रख देंगे। जब वो तेल नीचे बैठ जाएगा, जब उसका कचरा नीचे बैठ जाएगा और तो उसमें से ऊपर ऊपर से आप तेल ले सकते हैं। वो तेल सर्वोत्तम होता है। उससे भी अच्छा तेल वो होता है जो कच्ची घानी या जो प्योर ओरिजिनल कच्ची घानी, जो लकड़ी की घानी होती है, उससे निकाला जाता है। क्योंकि जो मशीन से तेल निकलता है उसमें उसका टेम्परेचर बढ़ता है, जिससे उस तेल के कुछ पोषक तत्व नष्ट हो जाते हैं, लेकिन फिर भी वो बाज़ार से काफ़ी अच्छा है, पैक्ड तेल से या प्रोसेस्ड जो ऑयल है उससे काफ़ी अच्छा है। लेकिन जो लकड़ी वाली कच्ची घानी है उसका तेल अगर आपको मिलता है तो उससे अच्छा इस दुनिया में कोई तेल नहीं, चाहे वो मूंगफली का लें, चाहे वो नारियल का लें, चाहे अलसी का लें या फिर आप सरसों का तेल लें। उस तरह का तेल आप खाएंगे तो हार्ट अटैक का खतरा आपका बढ़ जाएगा। फिर भी अगर मान लीजिए आपको इन सभी चीज़ों में से कोई भी साधन नहीं मिल पाता है और आप ऐसी जगह पर हैं जहां मीलों तक या किलोमीटर्स तक इस तरह का कोई साधन नहीं है, तो भी आप एक काम और कर सकते हैं। इसका विकल्प है, आजकल बाज़ारों में बड़ी-बड़ी मशीनें आ गई हैं जो अट्ठारह से बीस हज़ार या पच्चीस हज़ार तक मिल जाती हैं। वो छोटी मशीन्स होती हैं जो बहुत छोटी जगह में आपके घर पर आ जाती हैं। आप जैसे जितना बड़ा मिक्सर होता है, मिक्सर ग्राइंडर, उतनी बड़ी मशीन आपको मिल जाएगी बाज़ार में। तो सरसों लेकर आएँ, उसको उसको आप प्रेस करके वहाँ से आप तेल निकाल सकते हैं। हो सकता है बाज़ार से कुछ कम तेल आपको मिले, हो सकता है उसमें कुछ पोषक तत्वों के नष्ट हो जाएं, लेकिन फिर भी वो डिब्बा बंद और पैक्ड और प्रोसेस्ड तेल से या प्रोसेस्ड तेल से या रिफाइंड तेल से लाख गुना बेहतर है, आपके स्वास्थ्य के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अगर आप तेल खाएंगे नहीं तो आपको वात रोग होने की संभावना बढ़ जाएगी और ख़राब तेल खाएंगे तो हार्ट अटैक की संभावना बढ़ जाएगी। इसलिए घर पर तेल निकाल सकते हैं या कच्ची घानी का तेल ला सकते हैं। तो इस तरह से आप तेल का इस्तेमाल करें और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। आशा करता हूँ आज की जानकारी आपके काफ़ी काम की रही होगी। वीडियो पसंद आया है तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी ही किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।